हाई फरेंद्स फेलकम तुझा तुझा थे देवा इंग्लियस सफोक क्रास्थ, फरेंद्स इंफ़ाटिक कंड स्टेन्ट से संबंधीत मैंने साथ विडियोगममथ। बना दियं है और साथ विडियोदाल चुका हूं मैं आज यह इंफक्यक practicing statement से संबंधीत। आटार वीडियो है और ये लास्ट वीडियो होगा ठीक है फ्रेंट्स तो let's start the class of the day friends in fact if you are statements क्या होता है अब तक आप अच्छी तरह से समझ गया होंगे ठीक है friends तो in fact if you are statements अम कुछ और नया सेकता है है आज ठीक है संतंगा कि य没有하기 went up इत्विस्तुर्व मिट्र ककुशनी ने भी मदद नहीं की इस्से आपको समझ में आगका होगा कि हम क्या कहना चाहँ मतबहरी Northern content से क्या क्या करने के कोशिच कि जा रहे हैं हिंदि तो अभी थर स्मझ माती है तो दुश्मन तो दुश्मन, बोलते हैं ना यार, अले दुश्मन तो दुश्मन यार, दुश्मन की तो छोड़ो यार, दोस्तों ने भी मेरी मदद नहीं की, इस तरह साम बोलते है हिंदी में अक्सर, तो इसको हम बनाएंगे कैसे, दुश्मन तो दुश्मन मित्रों ने भी मेरी मुदात नहीं की, not to speak of friends, sorry, not to speak of enemies, नहीं की, not to speak of enemies, even friends did not help me, तुष्मुन तुष्मुन, मित्रो नहीं मेरी मतद नहीं, की, मदद तो मदद, दूसरा सिंटेंस है, मदद तो मदद, उसने मुझे, मुझसे बात भी नहीं की, not to speak of helping, not to speak of helping, उसने मुझसे बात भी नहीं की, he did not even talk to me, not to speak of helping, he did not even talk to me, not to speak of, not to speak of, अगर यहाँ पर यहाँ पर वर्व आता है, तो उसने मुझे लगाएंगे, वर्व नहीं आता है, अब्जेक्ट है, तो अब्जेक्ट लिग देंगे, not to speak of यह सब में लगाते जाएंगे, not to speak of helping, he did not helping, even talk to me, कोट तो कोट उसे कमिजब नहीं है, not to speak of a court, he hasn't even a shot, not to speak of a court, he hasn't even a shot, ठीक है, फ्रेंट कोई भी मुश्किल बात नहीं है, बहुत ही इजी है यह, सिर्फ इतना है समझना है कि इस तरह की संतेंज जब भी आ है, तो इसमें not to speak of लगा कर, अबजेक्ट है तो अबजेक्ट लिखेंगे, और अगर वर्व है यहाँ पे, तो वर्व लिखके उसमें आए इंजी लिखाएंगे, ठीक है फ्रेंट्स, अभी यह संतेंज, गहना तो गहना उसे साधारन चूडिया भी नहीं है, not to speak of ornaments, she doesn't have even common bangles, तो गहना तो अबजेक्ट, अब यह sentence लिजए, दोस्तों की काउन के है, मैं तो दुश्मानो के भी मदद करता हूं, मतलब ये थोड़ा देखने में आलाग यह सल लगरा लेकिन है वही कि है अर दोस्त थो दोस्त मैं दुश्मानों के भी मदद करता हूँ ऐसे भी हम पढ़ सकते हैं कि दोस्त थो दोस्त हम मैं दुश्मानों के भी मदद करता हूँ तो not to speak of friends I help even your name is ओक फ्रेंट्स यह थे sentences इंफ्तिक वरेस्टेटिमेंट्स के जो not to speak वाला sentence था इस तरह के जो भी sentence आए उसमें not to speak of लगाओ फिर उसके बाद अगर वर्व आता है तो वर में इंज जरू लगाओ और उसके बाद अगर object आता है तो object लिखो ठीक, फ्रेस्ट है उसके पाद, जो संत्य हैं इसमें एवन जरूर लगेगा जिसमें भी, मित्रोर ने भी हा यहाँ, यहाँ पर यहाँ पर 味त्रो से पहले एवन लगेगा एवन फ्रेंड, ठीक है, यहाँ पर बात भी नहीं करता नहीं की तो बात भी यानि टॉक टॉक मतलब बात करना तो टॉक से पहले हम इवन लगाएंगे तो कमीज लिखने से पहले हम इवन लगाएंगे यहां पर चुडिया भी तो इवन लगाएंगे आपर हम बैंगल से पहले इवन दुष्मनों को की भी मदाद करता हो तो दुष्मनों की भी इवन इने मिस ज्ञार पर नॉट टू स्पीक लिखना है फिर इदेर इवन कहा लगाना है हुआ समझना बस इवन बिल्कुल सिंपन है जाबी भी दिया है जिस भी ऑबजेक्ट के बाग भी दिया है उस आबजेक्ट से पहले हैं हम इवन लगाएंगे ठीक है ने बहुत मुज़्ए सींपर है तो कभी रोता है, वो कभी गाती है, तो कभी रोती है, इस तरह के sentence हम कैसे बनाएंगे, बहुती सिंपल है, आप समझते जाना, क्या सिक्षक, क्या छात्र, तो वेदर लगाएंगे आपर हम, वेदर, टीचर्स, और स्टुडेंट्स, और थे हैं, तो अल वर प्रिजेंट, वेदर, टीचर्स, और स्टुडेंट्स, और वर प्रिजेंट्स, सिर्पे आपर इस तरह के sentence में, क्या घी, क्या तेल, सब कुछ महेंगा है, क्या आदमी, क्या जानुबर, सब के सब बीजी थे, इस तरह समल हिए, क्या बुडह, क्या बच्चे, सब के सब गुसे में थे, इस तरह सम्मर Sam a sentence बों फ़र षेंगे, फिर अबजेट्स के बाद और और लगाएंगे दो अबजेक्ट होता है उसमें, दोनों के बीच में हम और लगाएंगे ठीक है फ्रेंड्स, क्या घी, क्या तेल, सब कुछ महेंगा है तो whether यहाँ पर थ लगएगा Whether ओयल और घी Everything is dear Whether ओयल और घी Everything Whether ओयल और घी Everything is dear वह कभी हशता है तो कभी रोता है Now He laughs Now He cries बहुत ही सिंपल है वह कभी हशता है तो कभी रोता है Now He laughs Now He cries वह कभी गाती है तो कभी रोती है Now Now She sings Now She cries बहुत ही सिंपल है ठीक है फ्रिम्स वह कभी काती है तो कभी रोती है Now She sings Now She cries This is very simple बस समझ रहा है इस तरह के संटेंस में हम वैदर लगाएंगे फिर अब्जेक्ट तो नो अब्जेक्ट के बीचे में और लगाएंगे फिर इस तरह के संटेंस आएगा जिसमें नाव नाव लगाएंगे ठीक है फ्रेंट्स बहुत यजी है फ्रेंट्स इंफैक्टिक और स्टेट्मेंट्स का टॉपिक जो है खतम हो गया अब इस वो के संटेंस नहीं है अब हम अगले बार दुसरी कुछ और टॉपिक लिगर आएंगे ठीक है फ्रेंट्स अगर आप हमरे चैनल पर नए है तो आप से रिक्वेश्ट करता हूँ कि आप हमरे चैनल पर सब्सक्राइब कर लिजी अगर आप इंग्लिश सिखना चाते है तो और बेल आइकोन को भी क्लिक कर दीजेगा ताकि हमरे हर वीडियो का नुट्रिफिकर्शन आपको मिलता रहे ठीक है फ्रेंट्स तो आप तक हमरे वीडियो देखने के लिए थाइक्स थाइक्स अलोट धनेवा